हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे? उम्मीद करती हूँ आप सभी बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं mp patwari result 2023 क्या ऑफिशियली वेबसाइट पे रिजल्ट को रिलीज़ कर दिया गया है। अगर रिजल्ट अभी तक रिलीज़ नहीं हुआ है तो कब तक रिलीज़ किया जाएगा, साथ में इसकी एक्सपेक्टेड cut off क्या रहने वाली है एंड रिजल्ट को कैसे चेक करना है, इस वीडियो में आप सभी को सारी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम इम्पोर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं। इम्पोर्टेंट डेट में सबसे पहले यहाँ पर एग्जामिनेशन की बात करें तो आप सभी का एग्जामिनेशन फाइनली यहाँ पर 15 मार्च से 26 अप्रैल के बीच हुआ था और जो आंसर किया वो फाइनली यहाँ पर 18 अप्रैल को रिलीज़ कर दिया गया था। अब इसमें आप सभी रिजल्ट रिलीज डेट है, जो एक्सपेक्टेड डेट थी वो जून की यहाँ पर थर्ड वीक बताई जा रही थी, बट अभी यहाँ पर जून का थर्ड वीक भी खत्म हो चुका है और अभी तक रिजल्ट आया नहीं है। तो रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, तो रिजल्ट को लेके अभी यहाँ पर कोई भी ऑफिशियली नोटिस भी रिलीज़ नहीं किया गया, बट आप सभी का जो रिजल्ट है जून के लास्ट वीक तक जारी किया जा सकता है। अब चलिए यहाँ पर cut off मार्क की बात कर लेते हैं, बट उससे पहले यहाँ पर सबसे पहले टोटल वैकेंसीज की बात कर लेते हैं, जो कि फाइनली यहाँ पर 9073 की पूरी पोस्ट थी, ठीक है। अब यहाँ पर कैटेगरी वाइज cut off की बात कर लेते हैं, किस कैटेगरी का कितना cut off मार्क्स आएगा। तो सिंपली यहाँ पर कैटेगरी शो कर रहा है, यहाँ पर cut off मार्क्स शो कर रहा है। कैटेगरी में यहाँ पर जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी का यहाँ पर cut off देखने को मिल रहा है। जनरल में यहाँ पर बात करें cut off का तो इसका cut off बयासी से सतासी अंक के बीच जाएगा, ठीक है। ओबीसी का अठहत्तर से बयासी अंक के बीच जाएगा, एससी और एसटी का तिहत्तर से छिहत्तर अंक के बीच जाएगा और पीडब्ल्यूडी का अड़सठ से बहत्तर अंक के बीच जाएगा। सो ये हो गया एक्सपेक्टेड cut off मार्क। अब बात करें रिजल्ट कैसे देखना है, तो आप सभी को रिजल्ट देखने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन में सिंपली किसी भी ब्राउज़र को ओपन करके आप सभी को ऑफिशियली वेबसाइट पे विजिट करना होगा। विजिट करने के बाद आप सभी को रिजल्ट का ऑप्शन शो करेगा। फाइनली रिजल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे आप रिजल्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो रिजल्ट का लिंक ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद आप सभी को रिजल्ट देखने के लिए एप्लीकेशन नंबर, पासवर्ड यानी आपसे जो भी इंफॉर्मेशन मांगी जाएंगी सिंपली आप सभी को सबमिट कर देना होगा फिलअप करके। एंड then जैसे आप फिल करके सबमिट करेंगे तो आप सभी का रिजल्ट आपके मोबाइल स्क्रीन पे शो कर देगा। आप सभी रिजल्ट पीडीएफ में डाउनलोड करके उसको आप सभी प्रिंट आउट कर सकते हैं। सो कुछ इस प्रकार से आप सभी को रिजल्ट देखना होगा। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।